नमस्कार। बहुत से जनों की आदत होती है, कोई भी लक्ष्य लेते हैं, कोई भी एम जीवन में लेते हैं ना, तो बस क्या करते हैं, वो रिजल्ट पर ध्यान देते हैं। एम लिया नहीं, जैसे आज एम ले ले लिया है, आज कोई लक्ष्य ले लिया है, तो बस आज ही रिजल्ट पर ध्यान देंगे। अरे यार रिजल्ट कैसा होगा यार, मैं ये काम करूंगा तो मेरा रिजल्ट वो होना चाहिए यार, मेरा रिजल्ट उस लेवल पर आना चाहिए। अगर आपने कोई एम लिया है, आपने कोई लक्ष्य लिया है, तो एक बात डेफिनेटली अपने माइंड में सेट कर लेना, जब भी आपने कोई लक्ष्य लिया है तो बस उसके रिजल्ट पर ध्यान मत देना। आप कहोगे सर आप ये कैसी बात कर रहे हैं, कोई भी इंसान कोई भी लक्ष्य लेता है तो रिजल्ट पर तो पहले ध्यान देता है कि उसका रिजल्ट क्या होगा, उसका परिणाम क्या होगा, सोच विचार कर कार्य करेगा। पहले सोचना पड़ेगा कि इसका ये रिजल्ट रहेगा, इसके ये प्लस पॉइंट रहेंगे, इसके ये माइनस पॉइंट रहेंगे। आप तो पहले ही कह रहे हो रिजल्ट पर ध्यान मत देना। यस, रिजल्ट पर ध्यान मत देना, आप ध्यान देना, you should be careful on your effort. आप ध्यान देना अपने प्रयास पर, अपने एफर्ट पर ध्यान रखना। अगर आपने अपने एफर्ट पर ध्यान दिया ना, तो दावा है मेरा आपसे, सक्सेस खुद चलकर आपके पास में आएगी। अपने प्रयास पर ध्यान देना कि कहां आप गलती कर रहे हो, कहां आप गलती नहीं कर रहे हो, कौन सी गलती से आप सीख रहे हो, तो, तो आप सही दिशा में जा रहे हो। आप काम कर रहे हो और बार बार रिजल्ट पर ध्यान दे रहे हो, अरे यार मैं ये काम कर रहा हूँ यार, मेरा रिजल्ट अच्छा नहीं आ रहा यार, मेरा आगे रिजल्ट कैसा होगा यार, मैं ये काम कर रहा हूँ। आप काम क्या कर रहे हो? आप तो बस अगेन एंड अगेन अपने दिमाग में रिमाइंड कर रहे हो आप अपने लक्ष्य को। You should focus on your effort. If you will do hard work with effort, this is sure that you will get success in your life. कहते हैं ना, वो कछुआ और खरगोश की कहानी आपने सुनी होगी। दोनों मेहनती होते हैं, लेकिन पता है आपको, कछुआ धीरे चलता है लेकिन रेगुलर चलता है, खरगोश फास्ट चलता है लेकिन रेगुलर नहीं चलता है। जो रेगुलर एफर्ट करेगा, जो कंसिस्टेंसी के साथ में वर्क करेगा, he will get definitely success. उसे सक्सेस अवश्य मिलेगी। क्यों? क्योंकि वो धीरे चल रहा है, उसका प्रयास धीरे है लेकिन निरंतर है।
निरंतर चलने वाले को, कंसिस्टेंसी के साथ में काम करने वाले को सफलता अवश्य मिलती है। पहले कोई लक्ष्य ले तो पहले ही उसका परिणाम निर्धारित न करें। बहुत से जने क्या करते हैं, कोई भी लक्ष्य लेते हैं तो पहले ही परिणाम निर्धारित करते हैं, अरे यार अपन वो करेंगे, ये काम सक्सेस होने के बाद अपन वहाँ पहुँचेंगे, ये, अरे यार what are you doing, you are thinking wrong. पहले आप अपना एफर्ट पर ध्यान दें, अपने प्रयास पर ध्यान दें, क्या गलती कर रहे हो क्या नहीं कर रहे हो, आपको किस टाइप का एफर्ट करना है उस पर ध्यान दें और कंसिस्टेंसी के साथ में ध्यान दें, तो आपको परिणाम की चिंता करने की जरूरत नहीं होगी। आपका परिणाम ऑटोमेटिक आएगा आपके फेवर में। अगर आपका एफर्ट 100% सही होगा, if you will do work with 100% effort, I will sure you that you will get success in your life 100%. अगर आप अपने एफर्ट को 100% दोगे ना, तो आपकी सक्सेस भी 100% होगी। तो एक बात ध्यान रखना, परिणाम पर ध्यान मत देना, हमेशा ध्यान देना तो एफर्ट पर ध्यान देना, अपने प्रयास पर ध्यान देना और उसमें 100% के साथ में एफर्ट करना, तो आप सक्सेस अवश्य हो जाओगे आपकी लाइफ में।